तो फ्रेंड्स, अगर जिन्होंने मेरे अभी तक sujata diy वाले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसमें आपको कई तरह के ब्यूटी टिप्स, DIY आपके साथ मैं शेयर करूंगी। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ दोस्तों कि कैसे आप पर्दे के कपड़े से, बेडशीट से अपनी चेयर का कवर बना सकते हैं, बिल्कुल सिंपल और आसान तरीके से, वो भी बहुत दिखने में बहुत सुंदर chair cover आप अपने घर में आसानी से बना सकते हैं। तो मेरी ये चेयर है दोस्तों, तो इसका कवर मैं बनाऊंगी। तो पहले इसमें एक कुशन है और नीचे का एक मैट्रेस है। तो पहले आपको क्या करना है, मैं नीचे का बेस बना रही हूँ। तो पहले आप मैट्रेस का नाप ले लीजिए कि कितना लंबा आपका मैट्रेस है, तो उतना आप मेज़रमेंट कर लीजिए कि उतनी लंबाई आपको रखनी है, चौड़ाई रखनी है, जिस टाइप की चेयर है तो उतनी लंबाई मैंने रख ली है दोस्तों। और वहाँ से मुझे नीचे लगानी है फ्रिल्स। तो फ्रिल्स के लिए मैं देख लूँगी कि कितनी लंबी फ्रिल्स मुझे रखनी है, वो भी मैंने लंबाई यहाँ पे मेज़रमेंट कर ली है कि यहाँ से मुझे यहाँ तक फ्रिल्स लेनी है। तो इतना भी मैंने मेज़रमेंट कर लिया है कि यहाँ पे मैं सात इंच के करीबन, तो मेज़रमेंट मेरा हो चुका है दोस्तों। यहाँ पे मेरे पे एक पुराना कर्टन है जिसको मैं यूज़ करूँगी इसमें। तो मैंने पहले उसकी लंबाई, जितना मेरा वो चेयर का मैट्रेस था उसकी लंबाई मैंने देख ली है, तो उतना मुझे उस हिसाब से इसे कट करना है। अभी मैं सोचूँ कि इसे लंबाई में कट करूँ कि चौड़ाई में कट करूँ, तो इतना मैंने इसे देख ली हूँ कि कितना ये नाप के बैठेगा। तो मैंने ये नाप लिया है दोस्तों। अब मैं इसे कट करूँगी। मैंने यहाँ पे कर्टन को डबल फोल्ड करा है कि इसमें मेरी दो चेयर हैं तो दोनों चेयर के लिए नीचे का पोर्शन निकल जाए, तो मैंने उस हिसाब से डबल फोल्ड करा है यहाँ पे। आप चाहें दोस्तों बेडशीट से बना सकते हैं, बेडशीट आपके पास नहीं है पुराना कर्टन से बना सकते हैं, आपके पास दुपट्टे होंगे बहुत अच्छे अच्छे, उससे आप बना सकते हैं इस तरह के अपने chair cover. और यही chair cover अगर आपके पास चेयर नहीं है तो आप सोफे का कवर बना सकते हैं। तो इससे आप कई सारी चीज़ें क्रिएट कर सकते हैं दोस्तों अपने माइंड से। तो मैंने इसको कट कर लिया है पूरा। तो जैसे मैंने बताया था मैं दो चेयर के लिए बना रही हूँ। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से इसे फोल्ड कर दिया। मैं इसे बीच से भी कट कर लूँगी कि आसानी से दो चेयर के लिए निकल जाए। तो देखते हैं अब इसका मेज़रमेंट करके कि ये बैठता है कि नहीं बैठता है पहले फिट। तो देखिए मैंने इसे पूरा टक करा इसके अंदर, इसकी गद्दी के ऊपर, चेयर की गद्दी के ऊपर, तो ये पूरी तरीके से फिट बैठा है। अब मुझे यहाँ से नीचे लगानी है लेस इसमें। तो लेस के लिए मैं यहाँ पे दूसरा मेरे पे एक कर्टन है उसके कंट्रास्ट में, तो जितनी मुझे लंबाई इसकी रखनी है झालर की, तो उतना मैं इसको कट कर लूँगी। फ्रिल्स जितने मुझे चौड़े बनाने हैं आप अपने हिसाब से चौड़ाई, लंबाई चौड़ाई घटा बढ़ा सकती हैं। तो मैंने यहाँ पे सात इंच के करीबन इसकी चौड़ाई रखी है, तो उस हिसाब से मैं कपड़ा कट कर रही हूँ। तो ये कंट्रास्ट मैंने लिया है, मेरे पे पुराने कर्टन थे ये दोनों कंट्रास्ट के, तो मैंने यही कंट्रास्ट लिया था कि दोनों का कंट्रास्ट फिर अच्छे से बैठेगा, एक लाइट और डार्क शेड में।
तो ये कपड़ा हो चुका है। अब मैं इसको दोबारा उसके ऊपर इसलिए रख रही हूँ कि दो चेयर के लिए मैं यहाँ पे बना रही हूँ। अब ये मेरा बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है दोस्तों। अब हमें क्या करना है, जो कपड़ा हमने ये कट करा था चेयर का नीचे का हिस्सा, उसमें इस तरीके से आपको रखना है। सुल्टी साइड आपको नीचे का बेस रखना है और उल्टा आपको ये जो फ्रिल्स आपने कट करी हैं उसको रखना है। नीचे से आप पाइपिंग कर लीजिए, एक पतली से सिलाई रख लीजिए, उससे फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आती है। तो मैंने इस तरीके से रखा है और इस तरीके से मैं इस पर प्लेट्स बनाऊंगी। तो आप देख सकते हैं इस सिंपल आपको इसी तरीके से प्लेट्स बनानी है नीचे के साइड में और इसको आप ऐसे टर्न करेंगी तो ये इस टाइप से होगा। तो आपको नीचे का बेस उल्टा रखना है और उसके ऊपर आपको उल्टी प्लेट्स रखनी है, इस तरीके से उल्टा कपड़ा रखना है, सॉरी। तो इस टाइप से मैं सिलाई करती रहूँगी इसमें। और प्लेट्स बनाना बहुत आसान है, सिंपल सा एक फोल्ड आप इसमें दीजिए हल्का सा इस तरीके से। और आज पूरा ग्रीन ग्रीन हो गया, नेल पेंट भी ग्रीन हो गई। तो इस तरीके से मैं इसे फोल्ड करूँगी और इस तरीके से आप सिंपल सी प्लेट्स इसमें बना सकते हैं, आप बिना प्लेट्स के भी इसे बना सकते हैं। बस ध्यान रखिए कि कलर कंट्रास्ट अच्छे से होना चाहिए कि आपने अगर डार्क शेड लिया है तो फिर आप लाइट शेड लीजिए। तो इस तरीके से मैंने इसमें पूरी प्लेट्स मैं क्रिएट कर लूँगी। तो ये मैंने प्लेट सारी बना दी हैं इस तरीके की। तो देखिए ये इस टाइप से लगेगा जब बनेगा। अब आपको इस तरीके से इसे सुलटा कर लेना है। तो आपका जो नीचे का बेस है वो बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है। चेयर की जो गद्दी है वो बन के बिल्कुल रेडी है, उसका Cover. तो अब मैं जो इसका कुशन है उसका Cover बनाऊंगी दोस्तों। तो कुशन का Cover मैं, अगर आपके पास कुशन का Cover नहीं है तो सिंपल आप उस पर लगा के उसे मेज़रमेंट लेके उस हिसाब से कटिंग कर सकती है। बट मेरे पे इसका एक Cover है तो मैं इसी Cover के हिसाब से मेज़रमेंट लूँगी और इसी के हिसाब से इसे कट करूँगी कि ये प्रॉपर तरीके से फिट बैठ जाए। नहीं तो आप कुशन का भी मेज़रमेंट ले सकते हैं। आपके पास कुशन वाला चेयर नहीं है तो सिंपल आपकी जो अगर पीछे से बैक है तो उसमें उसी का मेज़रमेंट आप ले लीजिए। तो हमें यहाँ पे ये कपड़ा ले रही हूँ मैंने, इसको फिर ये भी कर्टन है तो इसको भी डबल फोल्ड करके रखा है। और डबल फोल्ड करने के बाद दोस्तों इस जो कुशन का Cover है उसका मैंने मेज़रमेंट रखा है। सीधा मेज़रमेंट आपको रखना है और उसके साइड में आपको वो कपड़ा कट करते जाना है। तो देखिए सिंपल बिल्कुल आसान तरीके से, मेरे को खुद सिलाई नहीं आती, कुछ नहीं आता, एक सिंपल से सीधी सिलाई वाला मेरा हिसाब है और मुझे वही आता है, तो उसी से मैं ये चीज़ें क्रिएट करती हूँ। ऐसा बड़ा कोई मुझे ना सूट सिलना आता है ना ब्लाउज सिलने आते, बट सिंपल एक सिलाई देनी आती है और उसी सिलाई से आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। तो देखिए डबल जो कपड़ा है वो मैंने कट कर लिया है। ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे भी मैं कट कर लूँगी। ये जो आप एक्स्ट्रा कपड़ा कट करेंगे उसको आप बिल्कुल फेंकिए मत पहले। तो प्रॉपर जो मेज़रमेंट है आप वही रखिए, कुशन को उल्टा कीजिए, उल्टे में जितना उसका प्रॉपर साइज़ है वही कपड़ा उसके ऊपर रखिए, फिर कट कर लीजिए। तो देखिए ये मैंने कपड़ा रखा है। तो अब ये दो लेयर हैं कपड़े की, तो मैं दोनों को हटा दूंगी। पहले मैं इसकी लेयर को अलग-अलग कर दूंगी यहाँ पे।
और ये मेरा एक ऊपर का पोर्शन बन जाएगा और एक इसका बैक साइड बन जाएगा। तो इससे पहले मैंने कई बार आपको कुशन बनाना सिखाया है तो ये मैंने नीचे का लिया है मतलब बैक साइड लिया है तो इसको आपको जैसे मैंने बताया था कि एक साइड बड़ा होना चाहिए, एक साइड छोटा होना चाहिए पल्ला इसका तो मैं इसे बीच से कट कर लूँगी। बिल्कुल सिंपल तरीका है कुशन बनाने का। किसी भी चीज़ से आप कुशन बना सकते हो, अपने पुराने इतने सारे सूट्स होते हैं, हम उनके दुपट्टे फेंक लेते हैं, आप उससे कुशन बनाइए। तो बस ये मैंने दो टुकड़े उसके कर लिए थे और जो ये दूसरा वाला कपड़ा है इसको मैंने इसके ऊपर रखा है। तो बस आपको इसको चारों तरफ़ से सिलना होता है, सिंपल कुशन ऐसे ही बनता है। बट इसको मैं थोड़ा अलग टाइप में बनाना चाह रही थी, तो मैंने ये रखा है कुशन कवर दोबारा पुराना वाला, और मैं ये देख रही हूँ कि प्रॉपर मेजरमेंट इसका बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा है। अब मुझे इसके लंबाई में साइड से लगानी है फ्रिल्स। पहले मैं नीचे से फ्रिल्स लगा रही थी, फिर मुझे लगा ये अच्छी नहीं लगेगी, तो मैंने साइड से फ्रिल्स लगाने की सोची है। तो मैं ये मेज़रमेंट ले रही हूँ कि कितना मैं इसे साइड से बराबर आ जाए ये। तो यहाँ पे मिनिमम पाँच एक इंच एक साइड से छोड़ा है मैंने और पाँच इंच एक साइड से छोड़ा है। तो आप नाप कर लीजिए, मैं तो हाथ से ही ऐसे नाप करके फिर कर लेती हूँ, बट आप प्रॉपर तरीके से एक इंची टेप से नाप कीजिए, स्केल से नाप कीजिए, तो उस हिसाब से आप नाप लीजिए इसको और एक स्ट्रेट लाइन खींच लीजिए। अगर आप इसको डायरेक्टली ऐसे ही फ्रिल्स लगाएंगे तो ये आपकी फ्रिल्स इधर उधर चली जाएगी। तो इसके प्रॉपर तरीका यह है कि आप अच्छे से लाइन खींचिए, फिर आप फ्रिल्स लगाएंगे। तो देखिए मैं इस तरीके से फ्रिल्स लगाऊंगी। फ्रिल्स लगाने का वही तरीका है जैसे मैंने बताया, जो नीचे का कपड़ा है उसको आपको सुलटा रखना है, जो फ्रिल्स है उसको उल्टी रखनी है और इस तरीके से सिलाई देनी है आपको फोल्ड करते हुए। अब मैं यहाँ पे चुन्नटे वाली फ्रिल्स बना रही हूँ, मतलब मैं प्लेट्स वाली नहीं बना रही हूँ, सिंपल जो चुन्नटे होती है उस टाइप की फ्रिल्स मैं यहाँ पे बना रही हूँ। तो इस टाइप से आपको बनानी है, हल्का सा इसमें फोल्ड करते जाना है और आप चुन्नटें बनती जाएंगी यहाँ पे। बिल्कुल आसान तरीके से आप इस टाइप से फ्रिल्स बना सकते हो और आप कोई भी लुक क्रिएट कर सकते हो। पहले टाइम आपको लगेगा नहीं आ रहा बनाना, फिर दूसरे टाइम नहीं आ रहा, मतलब आप जब बनाती रहोगी कोई ना कोई चीज़ें तो आसानी से आप बना सकती हो उस चीज़ों को। तो मैंने चुन्नटे दे दे के पूरा बना दिए हैं फ्रिल्स। तो ये देखिए कुशन कवर हमारा बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। मैंने दोनों साइड से फ्रिल लगाई हैं। अब ये हमने कर दिया है सुल्टा। अब हमें क्या बनाना है, जो हमने पीछे का कट करा था दो हिस्सों में, उसको आपको इस तरीके से रखना है। सुल्टा वाला पार्ट अंदर की साइड रखना है और जो उल्टा वाला पार्ट है उसे ऊपर रखना है। अब चारों तरफ से में आप में इस साइड से सिलाई रख लीजिए, सिंपल और कुछ नहीं करना है। चारों तरफ से सिलाई रख लीजिए और मैंने चारों तरफ से सिलाई रख ली है। अब मैं इसको सुल्टा करके आपको बताऊँ तो देखते हैं कि ये कुशन बनके तैयार है कि नहीं बना है। तो ये कुशन देखिए बिल्कुल बनके रेडी हो चुका है। इस तरीके से पूरा फ्रिल वाला कुशन। पहले मैं सोच रही थी जो इसके फ्रिल्स हैं वो लाइट ग्रीन कलर का जो प्लेन है उससे करूं, बट मेरा वो कपड़ा बचा हुआ था, कट करा हुआ था, फिर मैंने उसको वेस्ट नहीं करना समझा। मैंने कहा कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम बनाऊंगी तो बन जाएगा। तो देखिए ये कुशन कवर बनके भी बिल्कुल रेडी हो चुके हैं, नीचे का उसका गद्दियों का कवर भी बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इन्हें लगा के देखते हैं कि किस टाइप से लगेंगे।
तो पहले मैं कुशन डालती हूँ कि कुशन प्रॉपर तरीके से फिट बैठेगा कि नहीं बैठेगा। होता है यार कभी कभी हम बना देते हैं बट वो थोड़ा सा मेज़रमेंट ऊपर नीचे होने के चक्कर में, क्योंकि हम सिलाई तो ऐसे आती नहीं है कि आप परफेक्टली कोई चीज़ बना दो। बस मैं तो ज़्यादातर हाथ से नापती हूँ, बहुत ही कम होता है कि मैं <laughs> इंची टेप निकालूँ, मेरी बहुत गंदी आदत है ये। तो ये देखिए, ये प्रॉपर तरीके से बैठ चुका है फिट और मैंने ये लगा लिया है। अगर आपके ये फ्रिल्स उड़ रहे हैं ना दोस्तों तो इसमें हल्का सा टाँका दे दीजिए, बीच में आप सिलाई रख लीजिए, तो ये आपके फ्रिल्स ना ऐसे ऐसे नहीं उड़ेंगे। तो ये बन के रेडी हो चुका है। अब मैं ये जो नीचे वाला इसका गद्दी का कवर है उसको भी देखती हूँ कि ये बना है कि नहीं बना है। तो देखिए ये भी आ चुका है इसमें फिट प्रॉपर तरीके से। कि जब आप कोई चीज़ बनाते हो ना यार, चाहे वो अपने कैसी भी बनाई होगी, बट अपने हाथ की चीज़ अपने हाथ की है। बोलते हैं ना, घर का स्वाद घर का स्वाद होता है और होटल का खाना होटल का खाना होता है। वही स्थिति आपकी चीज़ों के साथ होती है। तो ये बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब मैं लगा रही हूँ इसमें ये कुशन। तो देखिए यार, बड़ा अच्छा लग रहा है, मैंने बनाया है तो अच्छा ही लगता है यार अपनी चीज़। चले भले आपको पसंद आया हो ना आया हो, बट मुझे पसंद आया है। तो ये कुछ दिखने में इस टाइप से लग रहा है, आप दोनों को देख सकते हो, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है दुखने में, दुखने में नहीं दिखने में। तो प्लीज़ यार मुझे कमेंट करके बताना कि ये chair cover आपको कैसा लगा। पसंद आएगा तो प्लीज़ प्लीज़ एक लाइक करना, नहीं पसंद आया तो कोई बात नहीं, डिसलाइक ही कर देना अगर आपको पसंद नहीं आया। और मेरे दूसरे चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार उसे सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं किसी को बोला नहीं है कि सब्सक्राइब करने के लिए, इसलिए मैं आपको बोल रही हूँ प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को दबाना बिल्कुल मत भूलिए।